A very good evening dear aspirants. BYJU'S के Government Exams Prep channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Very warm welcome to all of you in today's lecture on daily current affairs. एक ऐसा सेगमेंट जहां आपके सामने प्रस्तुत किए जाएंगे वो सभी न्यूज इवेंट्स और ताज़ा खबरें जो आने वाली इन गवर्नमेंट परीक्षाओं के दृष्टिकोण से आपको बहुत लाभ पहुंचाएंगी। अलोंग विद दिस वीडियो के अंत में हम आपसे कुछ लाभदायक अभ्यास प्रश्न भी शेयर करेंगे, क्योंकि ये सभी क्वेश्चंस आज की ही सभी खबरों पे आधारित हैं, तो आप इनके उत्तर देने का अवश्य प्रयास कीजिए और इनके आंसर्स को निरंतर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करते रहिए। आइए अब शुरू करते हैं 12th September अर्थात आज की दिनांक से जुड़े सभी इम्पोर्टेंट न्यूज अफेयर्स की। सबसे पहले आज हम चर्चा करेंगे नेशनल अफेयर्स अर्थात राष्ट्रीय मामलों के अंतर्गत आने वाली खबरों की। तो यहाँ सबसे पहली खबर है कि किस प्रकार भारत का सबसे पहला इमरजेंसी लैंडिंग स्ट्रिप इनॉग्रेट किया गया है on a national highway in Barmer in Rajasthan. जी हाँ, राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग पट्टी का Rajasthan के बाड़मेर में उद्घाटन हुआ है और इसे किया गया है union defence minister Rajnath Singh ji और minister of road transport and highways Nitin Gadkari के द्वारा। This landing strip has been inaugurated at Gandhav Bhaksar section of the National Highway 925. This has been done exclusively for Indian Air Force अर्थात IAF planes. इस इनॉग्रेशन के साथ द नेशनल हाईवे 925 भारत का पहला नेशनल हाईवे बनेगा जिसे कि emergency landing of IAF aircrafts के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। इस लैंडिंग स्ट्रिप को और national highway 925 national highway authority of India NHAI के द्वारा डेवलप करा गया है। ये है तकरीबन 3 किलोमीटर लंबी और इसमें जो टोटल रुपए लगे हैं वो है तकरीबन 43 करोड़। यही नहीं, सेंटर ने इसके साथ साथ 20 अन्य और लोकेशंस भी देश भर में आइडेंटिफाई की है जहां इसी प्रकार की इमरजेंसी लैंडिंग फील्ड्स तैयार हो सके। और इस संदर्भ में ये जानना भी आवश्यक है कि national highways authority of India क्या है। तो जैसा कि आपको पता होगा, NHAI एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है जिसका संगठन किया गया था NHAI एक्ट के द्वारा वर्ष 1988 में। और यहाँ ये भी एक फैक्ट आप अवश्य याद रखिएगा कि भारत में सबसे लंबा नेशनल हाईवे है NH44 अर्थात the north south national highway, जो कि तकरीबन 3745 किलोमीटर लंबा है और श्रीनगर से कन्याकुमारी जो कि केरला राज्य में है वहां तक बना हुआ है। इस हाईवे को पहले नेशनल हाईवे 7 कह के बुलाया जाता था। इसी संदर्भ में चलिए अब देखते हैं कि नेशनल अफेयर्स में आज की दूसरी खबर कौन सी है हमारे सामने। तो ये है संबंधित मैं भी डिजिटल 3.0 कैंपेन से। This is a campaign that has been launched together by Ministry of Housing and Urban Affairs अर्थात MOHUA और साथ में Ministry of Electronics and Information Technology MEITY. They both together have launched this new campaign मैं भी डिजिटल 3.0। ये एक स्पेशल कैंपेन है जिसका उद्देश्य है स्ट्रीट वेंडर्स को डिजिटल ऑनबोर्ड करवाना और उनकी ट्रेनिंग उपलब्ध कराना in digitalisation. This comes under the Prime Minister Svanidhi scheme. ये करी जाएगी तकरीबन 223 शहरों में इंडिया भर में। इस स्कीम के अंतर्गत या हम कह सकते हैं as a part of this campaign Bharat Pay, M swipe, PhonePe, Paytm, ए स्क्वायर ये सभी यूपीआई आईडीज और क्यूआर कोड्स प्रोवाइड करेंगे टू स्ट्रीट वेंडर्स। इसके साथ साथ इस तरह के मैकेनिज्म्स का इस्तेमाल कैसे किया जाए, कैसे इफेक्टिवली डिजिटल पेमेंट से डील किया जाए, इस सभी तरह की ट्रेनिंग भी इन स्ट्रीट वेंडर्स को प्रोवाइड करी जाएगी। The main objective is financial inclusion of the street vending population. इस ड्राइव को माना जा रहा है completely in line with Prime Minister Shri Modi's vision of सबका साथ सबका विकास। और अब तक इस कैंपेन के अंतर्गत तकरीबन 45.5 लाख एप्लीकेशंस ऑलरेडी रिसीव की जा चुकी हैं। इनमें से 27 लाख लोन्स ऑलरेडी सैंक्शनड हो चुके हैं और 24.6 लाख लोन्स को भी डिसबर्स किया गया है। The amount that has been disbursed so far is equivalent to 2444 crore rupees. और इस लॉन्च के इवेंट के दौरान Ministry of Housing and Urban Affairs के सेक्रेटरी दुर्गा शंकर मिश्रा उपस्थित थे और MEITY के सेक्रेटरी अजय प्रकाश सोहने भी इस इवेंट का एक हिस्सा थे। और अब चलिए आइए देखते हैं कि इंटरनेशनल अफेयर्स अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मामलों में हम कौन सी न्यूज की चर्चा करेंगे। तो यहाँ सुर्खियों में जो खबर है वो है आइसलैंड देश से संबंधित, क्योंकि विश्व का सबसे बड़ा प्लांट जिसका उद्देश्य है हवा में से कार्बन डाइऑक्साइड को खींच के बाहर निकालना, ये कमीशन किया गया है इन द कंट्री आइसलैंड। जी हाँ, this is the largest plant in the world that has been commissioned to capture carbon dioxide from air and this has been done in Iceland. इस प्लांट ने अपने ऑपरेशंस ऑलरेडी शुरू कर दिए हैं। अगर बात इस प्लांट के नाम की करें जो कि एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, तो please remember its name is Orca, जिसका आइसलैंड की भाषा में अर्थ होता है एनर्जी।
और इसका उद्देश्य है तकरीबन 4000 टन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड को हवा में से खींच के निकालना हर साल। कार्बन डाइऑक्साइड जो कि कैप्चर करी जाएगी हवा से इस यंत्र के द्वारा, it will be deposited underground at a depth of almost 1000 metres below the ground. तो इसके पश्चात इसको रॉक अर्थात चट्टान में बदल दिया जाएगा। ये फैसिलिटी डेवलप की गई है by Iceland carbon storage firm called Carbfix in partnership with Switzerland based startup Climeworks AG, which specializes in capturing carbon dioxide straight or directly from the air itself. और ये टेक्नोलॉजी उम्मीद की जा रही है कि आने वाले समय में विश्व भर के जो क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट मुहिम चल रहे हैं उसमें बेहद सराहनीय योगदान प्रोवाइड करेगी। इसके साथ चलिए देखते हैं दूसरी अंतर्राष्ट्रीय खबर कौन सी है सुर्खियों में। तो ये है संबंधित चाइना से, and China has launched a new earth observation satellite जिसका नाम है Gaofen 502। जी हाँ, चीन ने सफलतापूर्वक नई पृथ्वी अवलोकन उपग्रह Gaofen 502 को लॉन्च कर दिया है and it has been launched aboard Long March 4C rocket from Taiyuan Satellite Launch Center in North China's Shanxi province. ये satellite एक हाइपरस्पेक्ट्रल satellite है जिसका इस्तेमाल किया जाएगा कॉम्प्रिहेंसिव एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग के लिए, साथ साथ में for improving countries hyperspectral observation capacity of atmosphere, water as well as land area. Gaofen 52 satellite 24वां है in the series of Gaofen Earth Observation Satellite Program जो कि चीन के द्वारा चलाया जा रहा है। इसका उद्देश्य है पर्यावरण प्रोटेक्शन के लिए एफर्ट्स को बढ़ावा देना और नेचुरल रिसोर्सेज सर्वेलेंस को भी बूस्ट करना, so that maximum efforts can be made to protect environment from pollution and damage. इसके साथ आइए अब देखते हैं कि एनवायरनमेंट और इकोलॉजी सेक्शन में आज हम चर्चा किसके ऊपर करेंगे। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में that plays a very important role in the field of atmospheric science and climate. हम बात करेंगे विश्व मौसम विज्ञान संगठन और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ये यूनाइटेड नेशंस अर्थात संयुक्त राष्ट्र की ही एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। इसका उद्देश्य है इंटरनेशनल कोऑपरेशन को बढ़ावा देना। किन क्षेत्रों में? तो ये क्षेत्र हैं एटमॉस्फेरिक साइंस, क्लाइमेटोलॉजी अर्थात क्लाइमेट का अध्ययन, हाइड्रोलॉजी अर्थात वाटर बॉडीज का अध्ययन और जियोफिजिक्स। इन सभी एरियाज में WMO डील करता है। WMO की शुरुआत हुई थी in the form of International Meteorological Organization जो बना था 1873 में as a non governmental body.
और इसका उद्देश्य था वेदर डेटा और रिसर्च को देशों के बीच और क्लाइमेट एजेंसीज के बीच आदान प्रदान करना। परंतु बाद में प्रपोजल्स आए to reform the status and structure of International Meteorological Organization. In proposals और काफी डिबेट्स के पश्चात फाइनली 1947 में जब वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल कन्वेंशन ऑर्गेनाइज करी गई तो उसके पश्चात फॉर्मली WMO की स्थापना हुई। The convention entered into force on 23rd March 1950 and the following year the World Meteorological Organization ने अपने ऑपरेशंस शुरू किए as an intergovernmental organization within the United Nations system. अगर बात करें कि इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं तो प्लीज रिमेंबर कि स्विट्जरलैंड देश के शहर जेनेवा में WMO के हेडक्वार्टर्स स्थित हैं। और अब चलिए आगे देखते हैं कि इंपॉर्टेंट स्कीम और कमीशंस या कमिटीज में आज हम किसके बारे में बात करेंगे। तो आज हम जिस स्कीम के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है Stand Up India Scheme. ये Stand Up India Scheme Government of India के द्वारा लॉन्च करी गई थी इन 2016 अप्रैल और इसका उद्देश्य था विमेन एंटरप्रेन्योर्स और SC ST community से बिलोंग करने वाले एंटरप्रेन्योर्स को सहायता देना, उन्हें बढ़ावा देना। It aimed to support entrepreneurship among women as well as people from SC ST communities. इस स्कीम के अंतर्गत बैंक लोन्स प्रोवाइड किए गए between 10 lakh to rupees 1 crore, specifically for scheduled caste and scheduled tribes as well as women, so that they can set up new enterprises outside of the farm or agriculture sector. This enterprise could be in any field, फिर चाहे ये मैन्युफैक्चरिंग का क्षेत्र हो, सर्विसेज का क्षेत्र हो या ट्रेडिंग सेक्टर क्यों ना हो। और ये स्कीम इंप्लीमेंट करी गई through scheduled commercial banks, which aimed at benefiting almost 2.5 lakh borrowers. The scheme is operational right now and loan is being extended through scheduled commercial banks across India. और अब इसके साथ आइए देखते हैं कि various national and international personalities में आज हम किस पर्सनालिटी के ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले आज की खबरों में नाम आता है उड़ान का, क्योंकि IPO bound Udaan has named one of its co-founders Vaibhav Gupta as its new CEO. अर्थात आईपीओ बाउंड उड़ान ने अपने सह संस्थापक वैभव गुप्ता को सीईओ के रूप में नामित किया है। Business to business e commerce platform Udaan ने अपने को फाउंडर वैभव गुप्ता को चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में अपॉइंट करने की बात की है, because it is planning to become a CEO led board driven organization. और इसके दो अन्य को फाउंडर्स namely Amod Malviya and Sujit Kumar, ये भी बोर्ड मेंबर्स के रूप में कंप्लीटली सपोर्ट करेंगे मिस्टर वैभव गुप्ता को, so as to ensure that the organization can effectively change to a CEO-led structure for continued success and to achieve their shared vision for this organization. ऐसा कंपनी के ही द्वारा जारी किए गए एक स्टेटमेंट में बताया गया है। ये सभी चेंजेस इसलिए आ रहे हैं क्योंकि the company Udaan is planning soon to float its own IPO अर्थात इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, जिसका अर्थ होता है स्टॉक लॉन्च करना, in which the shares of the company will be sold to institutional investors. तो इस तरह की प्रक्रिया होने वाली है उड़ान में within a period of 18 to 24 months from now. और अब चल के देखते हैं कि दूसरी कौन सी चर्चित पर्सनालिटी आज सुर्खियों में है। तो यहाँ नाम खबरों में है मिस्टर Vijay Rupani का, जिन्होंने हाल ही में गुजरात के चीफ मिनिस्टर के पद से अपना इस्तीफा दे दिया है। He has resigned from the post of Gujarat Chief Minister. Vijay Rupani has resigned from the post of Chief Minister of Gujarat yesterday, अर्थात कल ही ये डेवलपमेंट हुआ है in an unexpected turn right ahead of the assembly election in Prime Minister Modi's own home state the very next year. यानी कि इलेक्शंस के ठीक एक साल पहले ही ये फैसला इन्होंने लिया है और इनका रेजिग्नेशन एक ऐसे समय पे आया है that now the ruling party BJP is left with three choices, और ये विकल्प हैं either to appoint a successor और to allow the state to come under president rule या फिर to go in for an early election. और ये खबर विशेष रूप से और ज्यादा चौंकाने वाली इसलिए बन गई है क्योंकि बीजेपी पार्टी के ये चौथे चीफ मिनिस्टर थे जिन्होंने पिछले छह महीनों में अपने पद से इस्तीफा दिया है, क्योंकि इसके पहले कर्नाटका और उत्तराखंड राज्यों में भी यही चीज हुई थी। जुलाई 2021 में कर्नाटका के chief minister mister B S Yediyurappa ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। Following resentment against him and his son, as well as constantly demands coming from a section of the ruling party's state unit to remove him from his post. और अगर बात उत्तराखंड की हो तो यहाँ सबसे पहले Trivendra Singh Rawat had resigned as the chief minister on 9th March, परंतु उनके बाद के कैंडिडेट जो कि मुख्यमंत्री बने, that is Tirath Singh Rawat, उन्होंने भी barely 4 months after taking charge as the head of the state अपना रेजिग्नेशन दे दिया था।
और अब इसके साथ आइए देखते हैं कि बुक्स एंड अवार्ड सेगमेंट में आज हम क्या बात करने वाले हैं। तो यहाँ हम बात करेंगे एक ऐसी हस्ती की जिसके बारे में कई फैक्ट्स एग्जाम में ऑलमोस्ट हर साल पूछे ही पूछे जाते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दादा भाई नौरोजी की। इनके बारे में हम सब ने सुना है, लेकिन इसके पहले कि हम इनके द्वारा लिखी गई किताबों की चर्चा करें, ये जानना आवश्यक है कि इनके बारे में तीन ऐसे फैक्ट्स हैं which are very very important. सबसे पहले ये that he is also called the grand old man of India. यही नहीं, he is also called the unofficial ambassador of India. इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना करी थी in London in collaboration with Indians and retired British officials. This he had established in 1866. और इनके बारे में तीसरा फैक्ट ये that he was the first Indian to be elected to the Parliament of Britain in 1892. तो अब चल के देखते हैं कि कौन सी फेमस बुक्स इन्होंने लिखी हैं। सबसे इंपॉर्टेंट नाम यहाँ है poverty and un British rule in India का, क्योंकि इस किताब के थ्रू इन्होंने भारत का इकोनॉमिक ड्रेन अर्थात इकोनॉमिक एक्सप्लॉइटेशन दर्शाया था जो कि ब्रिटिश के द्वारा किया जा रहा था। That how India had become a market for expensive foreign goods as well as a cheap exporter of precious raw material to Britain. अगर बात इनकी अन्य किताबों की करें तो यहाँ नाम है poverty of India, the next is the Parsi religion. इसके अलावा इन्होंने लिखी थी the wants and means of India as well as the European and Asiatic races. तो इन सभी किताबों का नाम आप अवश्य याद रखिए। अब चल के देखते हैं कि बैंकिंग और फाइनेंस रिलेटेड न्यूज में आज कौन सी खबर है। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कि किस प्रकार इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की डेडलाइन बढ़ा दी गई है और एक्सटेंड कर दी गई है until December 31st। This is applicable for the financial year 2021 to 2022. The Central Board of Direct Taxes CBDT has extended the last day for filing income tax returns for assessment year 2021 to 22 सभी इंडिविजुअल्स के लिए, और अब ये लास्ट डेट बन गई है 31 दिसंबर 2021। इसके पहले भी एक बार डेडलाइन बढ़ा दी गई थी, परंतु उस समय डेडलाइन को फ्रीज किया गया था 30 सितंबर के दिनांक तक। ये डिसीजन आया है कोरोना वायरस पैंडेमिक के चलते हुए, क्योंकि इसके कारण ना कि सिर्फ लोगों को रिटर्न्स फाइल करने में देरी हो रही है, बल्कि also the IT department has been experiencing constant technical problems with its own website. और अब चलिए आके देखते हैं कि स्पोर्ट्स न्यूज में आज हम किसके ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ चर्चा में है New Zealand team जो कि पाकिस्तान पहुंच चुकी है आफ्टर 18।
इयर्स एब्सेंस, अर्थात 18 साल के गैप और अनुपस्थिति के बाद फाइनली पाकिस्तान में न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम आ गई है। The New Zealand team arrived in Pakistan yesterday for a limited over series और ये कीवीज की सबसे पहली इंटरनेशनल सीरीज है इन दिस कंट्री, अर्थात in Pakistan right after 2003। 18 साल पहले की अगर बात करें तो न्यूजीलैंड टीम ने एक 5 मैच ओडीआई सीरीज खेली थी पाकिस्तान के लाहौर में, लेकिन उसके बाद से जब भी पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड टीम की मेजबानी की है तो ये किसी ना किसी शांत और सेफ जगह में की है, जैसे कि generally in United Arab Emirates अर्थात यूएई। 3 बार ऐसा हो चुका है क्योंकि पाकिस्तान में security concerns are very very high, जिसके कारण फॉरेन टीम्स यहाँ का दौरा करने से कतराती आई हैं। न्यूजीलैंड का जो स्क्वाड है उसमें बैटिंग कोच भी शामिल हैं इस बार पाकिस्तान के दौरे पे, जिनका नाम है थिलन समारावीरा, who was injured in 2009 terrorist attack on the Sri Lanka cricket team bus in Lahore. That has made Pakistan a no-go zone for most international cricket teams. और इस सीरीज में जिसके लिए न्यूजीलैंड अब पहुंचा है पाकिस्तान 2021 में फाइनली शामिल होंगे 3 ODI matches and 5 2020 matches। और सबसे पहला ओडीआई अगले ही फ्राइडे को पाकिस्तान के रावलपिंडी में शुरू होने वाला है। तो आइए अब चल के देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की चर्चा आज हम आपके सामने करेंगे। तो आपको याद होगा कि हमने अपने 9 तारीख के lecture में बात किया था about the various governing bodies of sports across the world की कौन सी है सर्वोच्च administrative bodies for various sports and games विश्व भर में। तो उस दिन हमने चर्चा की थी कुछ खेलों पे, जैसे कि बैडमिंटन, टेनिस, गोल्फ, रेसलिंग, लेकिन आज हम कुछ और खेल लेके आए हैं आपके सामने और बात करेंगे इनकी गवर्निंग बॉडीज की भी। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे हॉकी के ऊपर। तो यहाँ नाम आता है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन FIH का, which is the international governing body of field hockey as well as indoor hockey. इसके मुख्यालय स्विट्जरलैंड देश में लौसाने शहर में स्थित है। और अगर बात इसके अध्यक्ष की करें तो ये हैं डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा, जो कि भारत से संबंधित है। एफआईएच रिस्पॉन्सिबल है for field hockey's major international tournaments, खास तौर पे हॉकी वर्ल्ड कप। अगर बात करें कि कब स्थापना हुई थी एफआईएच की, तो इट वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1924। और अगला गेम जिसके ऊपर हम बात करेंगे वो है चेस अर्थात शतरंज। यहाँ the governing body is International Chess Federation, जिसे कि एक और नाम से बुलाते हैं जो है वर्ल्ड चेस फेडरेशन, लेकिन कॉमनली हम इसे इसके फ्रेंच एक्रोनिम से ही संबोधित करते हैं which is FIDE FIDE। ये है एक अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन जो कि स्विट्जरलैंड में ही बेस्ड है।
ये कनेक्ट करता है वेरियस नेशनल चेस फेडरेशंस को and it also acts as the governing body of international chess competition. ये है स्थित लोजाने में, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। अगर बात करें कि कब हुआ था इसका संगठन, तो इसका संगठन भी वर्ष 1924 में ही हुआ था पेरिस में, जो कि फ्रांस की राजधानी है। और the motto of FIDE is we are one people. वर्ष 1999 में फाइड को आईओसी अर्थात इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा मान्यता दी गई थी। The next game that we will talk about is swimming अर्थात तैराकी। तो यहाँ अगर हम बात सर्वोच्च एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी की करते हैं for this sport, so it is FINA अर्थात इंटरनेशनल स्विमिंग फेडरेशन। ये है अंतर्राष्ट्रीय federation recognized by International Olympic Committee for administering international competitions in water sports. ये भी स्विट्जरलैंड में ही बेस्ड है और स्विट्जरलैंड के अंदर लोजाने शहर में ही इसके हेडक्वार्टर्स भी स्थित हैं। फीना करंटली ओवरसी करती है कॉम्पिटिशन्स सिक्स एक्वाटिक स्पोर्ट्स में, जो कि है swimming, diving, high diving, artistic swimming, water polo और ओपन वाटर स्विमिंग। इसके प्रेसिडेंट हैं मिस्टर हुसैन अल मुसल्लम। और अब चलिए देखते हैं क्रिकेट के बारे में कुछ खास बात। तो क्रिकेट की जो इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है वो है आईसीसी, जो कि बेहद कॉमन नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, और इसको सबसे पहले स्टैब्लिश किया गया था as Imperial Cricket Conference in 1909 by representatives from countries including Australia, England and South Africa. लेकिन इसका नाम बदल के इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस रखा गया वर्ष 1965 में, लेकिन इसका आधुनिक नाम अर्थात इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल रखा गया था इन 1987। इसके हेडक्वार्टर्स हैं स्थित दुबई में, विच इज इन यूएई। और अब चलिए देखते हैं कि कौन से क्वेश्चंस आज हमें करने हैं सॉल्व। तो सबसे पहला प्रश्न आज का है, where has India's first emergency landing strip on national highway been inaugurated? अर्थात भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग पर पहली आपातकालीन लैंडिंग पट्टी का उद्घाटन कहाँ हुआ है? ऑप्शंस है ए पंजाब में, बी यूपी, सी महाराष्ट्र या डी Rajasthan में। आज का दूसरा क्वेश्चन है कि क्या नाम दिया गया है सरकार के विशेष अभियान को जिसमें सड़क विक्रेताओं को डिजिटल ऑनबोर्डिंग और प्रशिक्षण प्रोवाइड किया जाएगा? अर्थात what name has been given to government special campaign to train as well as for digital onboarding for street vendors. Options है ए मैं भी डिजिटल थ्री, B digital first, C digital India 3.0, D Vikas digital. The third question is world's largest plant designed to capture carbon dioxide out of air has been launched in which country? अर्थात हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर खींचने के लिए जो प्लांट डिजाइन किया गया है वो किस देश में लॉन्च हुआ है? ऑप्शंस हैं A Italy, B United Kingdom, C Iceland, D Russia. आज का चौथा प्रश्न है, which country has launched the new Earth observation satellite Gaofen 502? अर्थात कौन से देश ने Gaofen 502 को लॉन्च किया है? ऑप्शंस है A Japan, B China, C US, D Australia. आज का पांचवा क्वेश्चन है, where are the headquarters of WMO और वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन सिचुएटेड? अर्थात विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ है स्थित? ऑप्शंस है A London, B Geneva, C Zurich, D New York. The sixth question here is, when was the Stand Up India scheme launched by the Indian government? अर्थात भारत सरकार के द्वारा Stand Up इंडिया योजना कब शुरू हुई थी? ऑप्शंस है ए 2014, बी 2015, सी 2016, डी 2017। आज का सातवां क्वेश्चन है, Vijay Rupani has resigned as the CM of which state? अर्थात Vijay Rupani ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शंस है A Uttarakhand, B Karnataka, C Maharashtra, D Gujarat. आज का आठवां प्रश्न है, who is the author of Poverty of India? Options है A Mahatma Gandhi, B Dadabhai Naoroji, C Gopal Krishna Gokhale, D C R Das. और आज का नवा सवाल है, to which country does the cricketer Thilan Samaraweera belong? अर्थात क्रिकेट खिलाड़ी तिलान समरवीरा किस देश से हैं? ऑप्शंस है A Bangladesh, B India, C Sri Lanka, D West Indies. और आज का आखिरी और दसवां क्वेश्चन है कि फीना के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? अर्थात where are the headquarters of FINA, the International Swimming Federation, situated? Options are A Lausanne, B Kuala Lumpur, C Singapore, D Paris. और अब इन सभी क्वेश्चंस और कुछ फैक्ट्स के साथ आज के इस सेगमेंट को हम यही समाप्त करते हैं, इस आशा के साथ कि आप सभी को इससे बहुत हेल्प प्राप्त होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और इन सभी क्वेश्चंस के उत्तर भी शेयर करते रहिए हमारे साथ। Now have a great day, stay safe and thank you so much to all of you.